दोस्तो नौलेज उन्फो के यूटूब चैनल पे आपका एक बाग फिर से बहुत बहुत सौगत है अभी एक नई जानकारी सारा की तरफ से प्राप्त हुई है जो कि बिहार की है बिहार सरकार ने सारा समू को चेताबनी दी है कि 15 दिन के अंदर जिनकी मैच्योर्टी की डेटे ओवर हो गई है उनका 15 दिन के अंदर भुकतान करें तो बिहार के जो उपमुक्हमंत्री सुनुलकुमार मोदी ने गैर बैंकिंग वित्ती कारोबार करने वाले सारा समू को चेताबनी दी है कि अपनी ऐसी विभिन जमा योजनाओं में जिन जमा करताओं की परिपक्ता अबदी पूरी हो गई है उनका भुकतान 15 दिन के अंदर सुनिश्चित करें तो ये एक नई चीज आई है कि मलब आडर हो चुका है कि सारा को पिमिन करना पड़ेगा तो बिहार के मुकमंति सुनिल कुमार मोदी ने गैर बैंकिंग वित्ती कारोवार करने वाले सारा सम्मू को चेताबनी दी है कि वो अपनी ऐसी विभिन जमा योजनाओं में जिन जमा करताओं की परिपक्तवा अबदी पूरी हो गई है उसका पंदर दिन के अंदर भुकतान सुनिश्चित कर दें ऐसा नहीं करने पर उनके खिलाब राज में जमा करताओं के हिट सनच्छन कानून बीपी आईडी दोहजार दो के तहत सक्त कारवाई की जाएगी सुसील की अद्यश्चिता में पिछले दिनों सच्छिवाले इससे उनके कारियाले में उच चिस्तरी बैठक के दोरान सारा समू को उप्त चेताबनी दी गई सुसील ने का है कि सारा समू दोरा मल्टी स्टेट कोपरेटिस सुसाइटी के जरिये जमा राज्सी करवा कर जमा करताओं को समय से भुकतान नहीं कर जमा अबदी बढ़ाने का दवाव बनाया जा रहा है जो कि बात सही है कि मलब वालेडी इन्वेस्टर का जो भी मैचियोटियां हो चुकी है अब उसको फिर से आगे बढ़ाने के लिए दवाव इन्वेस्टर पे बनाया जा रहा है उनके खिलाब जाच के खिलाब सहकारता विभाग भारत सरकार को एक पत्र भी लिख रहा है बैठक में बताया गया है कि सारा सम्मू दरजनों नामों से जमा की उजना चलाती है सरकार के पास साड़े 300 से ज़्यादा जमा करताओं की सिकायते आई हुई है कि परिपकवता के वाबजूद उनकी रासी का भुकता नहीं किया गया है तता कमपनी दारास पर इनूबल कराने वाबदी विस्तार का दबाव बनाया जा रहा है बैठक में सारा सम्मू को निर्देश दिया गया है कि अलगल योजनाओं के अंतरगर जितने जमा करताओं की जमा परिपक्तवा पूरी हो चुकी है उनकी सूची सरकार को अपलब्द कराएं और पंदर दिन के अंदर उनके जमा रासी का ब्या सहीद भुकतान सुनिश्चित करें सारा सम्मू को चेताबनी देते हुए कहा गया है कि अगर वो भुकतान नहीं करता है तो बिपी आईडी दो आजार दो एक्ट केता है तो उनकी परसंपतियों को सरकार अधिक रहत करके करने की कारवाई करेगी की साथ ही आम लोगों से अपील की गई है वे अपनी बचत रासी नॉन बैंकिंग कंपनियों के जगे अधिसूचित बैंकों में जमा करें चुकि नॉन फाइनेंशियल सर्विसेश के तहट सारा को लाइसेंस मिला हुआ था तो लोगों ने ब्याच के रेट को देखते हुए उसमें इन्वेस्ट किया था बैठक में आर्थिक अपरादिकाई के अपरमानी देशक जोकी एस गंगवार पटना के जिलादिकारी रवी कुमार वरी पुल्सिस अधकारी मनु माराज आर्बी आई के उपनी देशक गैर बैंकिंग सुतिस गौतम आदिव पस्तित थी जिन्हों ने इस ओर्डर को दिया है तो सारा के लिए एक बहुत बड़ी चुनोती बन गई है कि अगर वो 15 दिन के अंदर अगर वो अपने मैचोटी के जिनकी मैचोटीयां हो चुकी हैं अगर उसके भुक्तान नहीं करती है तो उनके साथ क्या-क्या नई मुसीबतें तयार हो जाएंगी तो ये आने वाला समही बताएगा चुकी बिहार में ये जो निड़े लिया गया है ये बहुत अच्छा निड़े है कि इन्वेस्टर के लिए ये बहुत अच्छी ख़बर है कि अगर ये निड़े माल लिया जाता है सारा समही की तरफ से तो investor को उनके payment 15 दिन के बाद से start मिलने शुरू हो जाएंगे तो देखते हैं दोस्तों कि 15 दिन के अंदर लोगों को उनके payment किस तरीके से मिलते हैं यार जो राज सरकार है वो विहार की जो सरकार है वो उसको किस तरीके से payment लोगों को दिलवाती है जो कि वहाँ के लोगों को मलग किस तरीके इस पेवेंट मिलता है तो ये आने वाले समय में हमको जो भी जानकारी नई प्राप्त होती है मैं आपके सामने गवाँ फिर से उपस्तित होता हूँ तब तक के लिए लोस्तो धन्यवाद सेवी का 14,000 करोड रुपए की रिफंट का नया अदेश है दोरे बुकतान की समान सहारा ने बताया इसे अनयते सहारा समूब ने निवेस्सको को 14,000 करोड रुपए की रासी वापस करने के बारे में बजार विनी या मक से भी के नए अदेश पर कहा की ऐसा करना दोरा वुकतान करने जैसा होगा ने जिली मुश्किलों का सामना कर रही सहारा समूब ने निवेस्सको की 14,000 करोड रुपए की रासी वापस करने के बारे में बजार विनी आपक से भी के नए आदेश पर कहा की ऐसा करना दोरा वुकतान करनी जैसा होगा क्योंकि 17,000 करोड रुपए को छोड़कर निवेस्सको को पूरा वुकतान किया जा चुका है सारा इंडिया कमर्शल कॉपरेशन लिमिटेट और सुवरत रुपए सहीत कई लोगों के खिलाव वजार नियामक केंदरित प्रतिबूती एवा मिवनिय गोड पोड से भी के आदेश पर विस्तरित प्रतिक दिया देती हुए सारा समूब नहीं कहा कि यह नेस ग्रिक निया रुपए से अधिकी रासी लोटाने के 2011 के आदेश को लेकर सेभी के साथ उनकी लंबी समय से कानूनी लड़ाई चल रही है सेभी ने उस आदेश में समूब की कंपनी सारा इंडिया रिरिजिट कॉपरेशन लिमिटेड और सारा हाॉसिंग इंवेस्ट कॉपरेशन लिमिट सार taped में उस रासी का एक बड़ा हिस्सा पहले ही जमा कर चुक है ताकि उस से ने विझको का पैसा लोटाया जा सके सारा सामू का कहना है कि वह पहले ही 98% रासी सीधे ने विझको का लोटा चुक अब रहे हैर अन्तिम जानकारी के मतावित से भी ने विशको के विर्ण के प सहरा का कहना है कि सेभी का आदीज धन को दोबारा फुक्तान करने की तरह का मामला हो जाएगा यह मामला S I C C L दोबारा एक सोटानमे से लेके दोहजार नो के दोरान करीब दो करोड निवेसकों से 14,106 करोड रुपए जुटाने का है इसमें कहा गया है कि रासी एक करोड 98,39,39 निवेसकों से जुटाए गई थी समून ने कहा कि S I C C L ने O F C D से सम्बंदित अपनी सभी धिनदारी का भुक्तान कर दिया है और अब 54,804 सदस्यों की O F C D दिनदारी के तोर पर बातर 17 करोड रुपए की दिनदारी बका आया है भुक्तान किये गई प्याज का TDS आएकर विपाग में जमा किया जा चुका है अत एव से भी के इस आदेश के दौरा उस दिनदारी का दुबारा भुक्तान का मामला बनता है जिसे S I C C L ने पहले ही भुक्तान कर दिया है झाल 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 झाल